था कम्यूनेल पार्टी है तो मैं पूछना चाहते हूँ कि क्या आपके पास्तान में जब पार्ले मेंट की कोईRunny hootी है या कोई समारो होता है तो जितने भी ईंदू है मंनेजी दस हिंदू है आपके पाकिस्तान तो क्या वहां पर भगवत Kingdom पढ़ाया जाता है नेवर हमारे नेवर कहा ना आपने पढ़ाया जाता है क्या नए पर हमारे हिंदुस्तान के पर्धान मंत्री पुर्शुकून तरीके से आंख बंद करके पुरान की तिलावत सुने हैं और इन पर अगर उंगली उठी इसे पर्धान मंत्री पर अगर उन मुसल्मानों से पूछना चाहती हूं कि अगर पानी की कभी दिक्कत गो जाए तो हिंदुस्तान में रहते वे तो हिंदुस्तान की मिट्टी से ही वजू और तयमूम कीजिए गा ना क्या पाकिस्तान से मिट्टी मंगवाई येगा ये तो नहीं है ना हिंदुस्तान की मिट्टी से और खुदा कभूल करने को तयार है तो मैं हिंदुस्तान की मिट्टी पे दफनाई जाओंगी ना वो बोल देंगे देखिए आपए हिरोशीमा में गांधीजी की मूध की इस्टेचू के अस्थापना रखी गई और जितने वहां पर इतने हिरोशीमा और जैपैन के जितने भी एमबसेडर और मिनिस्टर लेबल के लोग थे मिनिस्टर्स थे वो हाथ जोड़ करके उन्होंने प्रतना किया गानी जी के सामने एक वक्त था कि आज भी लोग घड़ियां खरिते हैं तो उसमें दस-दस का कांटा लगा रहता है यह वही हिरोशीमा और जापैन है जहां पर शांती के लिए क्योंके गानी जी को हम क्या बोलते हैं शांती का प्रतीक बोलते हैं हम फादर ओफ नेशन को हमारे बापु जी को किस तरीके से पुकारते हैं पीस की तरीके से पुकारते हैं तो जैपैन जैसे जगह पर गानी जी की स्टेचू का स्थाप न रखा हैं कि आपको जो समझना है आप समझ लीज़ें आप सोचिए कि इस भारत में ऐसे ऐसे जाहिल मौलवी मुल्ला है ऐसे ऐसे पाखंडी मौलवी मुल्ला है जो औरतों को नीचे दबाने के लिए कुछ भी तरीके से करने को तैयार है किसी भी तरीके से मैं जिस भी जिस भी अनपढ़ जाहिल मुसल्मान की तादात बहुत जादा है वह सच्छर कमिशन का रिपोर्ट है हि सच्चर कमीटी की रिपोर्ट है यह बिल्कुल भी नहीं चल रही है आप आप भी अग्री करेंगे देखिए आप एक न्यूज रिपोर्टर है डेफिनेट्ली सवाल करने का आपका पूरा-पूरा हाफ है लेकिन डिक्टेटर्शिप आप मुझे एक बता दीजिए जहां पर लिखाया गया है लिखिए जो हमारा है वो तो हमारा है पाकिस्तान की सरकार ने बहुत सारे हटकंडे अपनाएं बेवकुपाना हरकती की उन्होंने सिरिनगर में कश्मीर में जी-20 की मिटिंग को रोक रहे और यह नहीं जाएगा यह बिल्कुल नहीं जाएगा यह कभी नह जाएगा इनको समझ नहीं आ रहा है कि यह दलदल में फस चुके है इनको इनके पास कोई रास्ता नहीं है बाहर निकलने का पर एक सिर्फ एक मातर एक चीज है इनके पास घमण इगो इसके लाब और कुछ बचा नहीं अंदर तरीके से यह भी जानते हैं कि इनका इनके इन तो सुर्य रह्मान की सूरा हुई है, पुरान की तिलावत हुई है और मोदी जी ने जितनी सुकून से और आखें बन करके जितनी महबत से सारे पुजा को उन्होंने सुना है और आदर और सम्मान दिया है उतनी ही एक्वालिटी के साथ उन्होंने पुरान की सूरा को भी प पर इतनी मुहबबत, इतना सम्मान, इतना प्यार, इतनी एक्वालिटी है, हमें कैसे देश में रहते हैं, जहां पर बेटियों को सच में दीवी समझा जाता है, हमें कैसे देश में रहते हैं, जहां पर बेटियों को बढ़ने का, पढ़ने का, हवा में उड़ने का मौका दिय जाता है किसी भी तरीकी की कोई बंदिशे नहीं दी जाती है हमेशा कहती हूँ कि अगर आप कुछ बं करके कुछ करना चाहती है और अगर आप मैवेश एक मुसलिम समुदाय से आती है एक मुसलिम कमिनिटी से आती होगी कि आपका भी सपना होगा कि आप पाइलेट बन जाएं आप एरोस्टेस बन जाएं आप बहुत कुपसूरत मॉडल बन जाएं तो यह सारे सपने हम नहीं देख सकते हैं अगर हम मुसल्मानों को खुश करने के चक्कर में रह जाएंगे लेकिन हिंदुस्तानी कैसी जगा है जहां पर मुसल्मान लड़किया फ्लाइट वड़ा रही है पाइलेट्स बन रही है तीचर बन रही है जजज बन रही है मेजिस्ट्रेट बन रही है, डॉक्टर बन रही है, साइंटिस्ट बन रही है और महीला, ट्राइबल वोमेन यहाँ पर की प्रेसिडेंट ओफ इंडिया है तो यह अखंड भारत का जो स्लोगन है, वो सच में इन तमाम चीजों को समेठता हुआ है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उन्नती की बात की जाएगी, सिर्फ और सिर्फ भारत की तरक्की की बात की जाएगी और भारत को अखंड करके एकिता की बात की जाएगी इतना उपसूरत पारलिमेंट है, इतना उपसूरत है मानु जैसा लगता है कि आम आखों से, आखों में एक सपना कभी जिंदिगी से, कभी जिंदिगी में हमने देखा था और वो आज पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है, बहुत खुद में बहुत फक्र महसूस हो रहा है कि इस भारत की वेटी हूँ मैं और भारते जनता पार मुद्दा उठाया, जिस पर भारत के पर्धान मंत्री ने भी उसको मुद्दा बनाया, और कहा कि हाँ तिंतलाग बंद होना चाहिए, मैंने हमेशा कहा था कि ओरते जो हैं वो अकेले हजपे उनको जाना चाहिए, जब और अकेले बच्चा पैदा कर सकती है, नौ महीना पर गई थी, और ये आज का, कल का नियूस है, कि 4,000, more than 4,300 इंडियन मुस्लिम वोमन जो है, वो अकेले हजपे पर जा रही है, माल नीची आने मले 2-3 साल में लाख हो, 10 लाख और जाएंगी, लेकिन देखिए, यहां पर भी मुसल्मान मौलवी मुलाओं ने, अभी ना कर लेगा, आप उनके लिए फत्वा क्यों नहीं जारी करते हैं, जो मुसल्मान बलादकार करता है, आप उनके लिए फत्वा क्यों नहीं जारी करते हैं, जो मुसल्मान तलाक देता है, आप उनके लिए फत्वा क्यों नहीं जारी करते हैं, जो हिंदू लड़कियों से शादी करता है, जो हम कलमा लड़कियों को चूज नहीं करता है, आप शराब नवेशी को और जना को आप मिला रहे हैं हज़ पे जाने से, मतलब जो क्राउंड प्रिंस है, सौधी अर्बिया का, जो इस कॉपरेशन के लिए तैयार है, जो ये पूरी जिम्मेदारी रिस्पॉ ले रहे हैं, कि जो भी और खवातीन अकेले यहां पर हज़ पर आएंगी, उनको पूरा पूरा हैल्प और कॉपरेशन मिलेगा, किसी भी तरह की कोई भी जरूरत उनको होगी, हमारे टीम, हमारे सरकार उसके लिए खड़ी रहेगी, भाई जो औरत नो महीना बेट में बच् जगह जाने की बात हो रही है, उसको ये मौलवी मुला किस से मिला देते हैं, शराब से मिला देते हैं, आप सोचिए, ये खड़े जहन्नमी है, तब मैंने उनसे कहा, कि इसलाम ने तो हमें एक्वालिटी का तरशा दिया है, इसलाम पूरे तीस पारे ने कहीं पर भी, तो एक इसलामिक स्कॉलर मेरे पस प्रूफा है, मैं आपको दे सकती हूँ कि 이लामिक स्कॉलर ने कहा है, कि जो चीज़े खुरान में पूरी नहीं है, वो हदीस में पूरी की गई है, मतलब उन्होंने कहा दिया कि खुरान कुरा नहीं है आँज्योंगा, तो मैंने उनसे कह इस्लामिक स्कॉलर ने कहा है कि जो चीजे खुरान में पूरी नहीं है वो हदीस में पूरी की गई है मतलब उन्होंने कह दिया कि खुरान पूरा नहीं है ना उजब इल्ला तो मैंने उनसे कहा आपका कहना है कि खुरान पूरा नहीं है तो वो कह रहे हैं कि आपको जो समझना है आप समझ लीजा कि आप सौचे कि इस भारत में एसे ऐसे जाहिल मौलवी मुल्ला है जो उर्तों को नीचे दबाने के लिए कुछ ही तरियके के आए कुसी तरियके से मैं जिस भी जिस भी अनपढ़ जाहिल मुसल्मान की तादाद बहुत ज्यादा है वैं सच्चर कमिशन का रिपोर्ट है हिंदुस्तान में सच्चर कमिटी की रिपोर्ट है कि हिंदुस्तान में जो मुसल्मान है वो दलीतों से भी नीचे है पढ़ाईगा शिक्षा में दलीतो पूरा पढ़के सुना दो, आप मुसल्मान को कहिएगा, कि सुरह रह्मान ने क्या कहा है बता दो, आप मुसल्मान कुछ आ करके हिंदुस्तान में पूछिएगा, क्या ठीके अत्यात क्या है वो बता दो, अत्यात में क्या कहा गया है वो बता दो, वो नहीं बताएगा, वो आ आज वक्त नमाज मुकमल नहीं कर सकते हैं, अगर हमें अत्यात ना याद हो और हमें तीन कल्मा ना याद हो, वो तीन कल्मा के माइन ही नहीं पता हैं यहां के मुसल्मानों को, और यह फत्वा जारी करते हैं, कि भाई लड़की और अगर अकेले जाएंगी हज़ पे, तो उनक अच्छा लग रहा है कि आज इस सरकार की वजह से मर्द और और ओरत को equal footing का दर्जा मिला है एक तम शाना बशाना लग करके चलने का अपने आपको अपने आपको आगे बढ़ाने का दर्जा मिला है अखंड भारत इन सारी कि मिट्टी के बारे में कुछ लोग हैं जो बहुत अजीब बोलते हैं कुछ मुसल्मान लोग है जैसे हमार पाश्चिम बंगाल की एक मेंबर और पार्लेमेंट है नुस्दत रूजी जहान जिन्हों मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई यह उनका वहतिगत मामला है पर उन्होंने पार्लेमेंट पे जाकर कहा कि हिंदुस्तान की मिट्टी इतनी अच्छी नहीं है कि उस पर बुल्लेट ट्रेन चला दिया जाए पर चला के दिखा दिया गया वंदे भारत चला के दि भी ने दिक्कत हो जाए तो हिंदुस्तान में रहते वैं तो हिंदुस्तान की मिट्टी से ही वजुव और तयमूम कीजिए ऐसे ये नाजिया जी और जिस कुरान के आप बात करी हैं उसके अंदर ये भी मेंशिन है कि जिस मुलक में रहो उस मुलक से मुहबबत करना भी आपको सवाब कमाने के बरावर है फिर आपने अखंड भारत की बात की तो आपको नहीं लगता कि अखंड भारत एक ऐसा नाम है कैसा घजवा हिंद बना वे जो लोगों से अपनी पावर की तरूर राइट्स खेंच रहा है जिस तरह आजाद कश्मीर को अपने मैप में शो करवाया तमाम उन हिस्सों को जो अलग है उनसे उनके नहीं है उनको अपना बना लिया कि ये हमारा हिंदुस्तान है अब इसको कोई ऐसे पोड्रे किया गया नहीं किसी भी तरीकी की कोई भी डिक्टेटर शिप यहां तो चल नहीं रही है बिल्कुल भी नहीं चल रही है आप आप भी अग्री करेंगे आप एक न्यूज रिपोर्टर है डेफिनेट्ली सवाल करने का आपका पूरा-पूरा हाफ है लेक टांगर में कशमीर में G20 की मिटिंग को रोक रहे हैं पर क्या ऐसा हूँ नहीं मिटिंग बहुत सवस्फुल रही है अब मैं अपने वालदयान को अपना ना बोलू तो किसी और का पराया का बोल दूँ अब मेरे वालदयान को अगर कोई दूसरा आकर के अप कर के मुम्मी मा भी तुम्हारे भी लेकिन है तो नहीत, बार फेस्तारे मेरे भी जाए जाएगा है लुदा के लेत가지고 मेरे हैं अन्गे तोुमे को और पकिस्तान की अकश्मार्ग के मेंभी कोश्मिर बॉडबा है वो आज भी कहते हैं कश्मीर हमारा है हम लेके रहेंगे जिस तरह आप तो खैर भारत ने बहुत बड़ा कदम ले लिया कि मैं आपने ही शोकर आदी आदाद कश्मीर हमारा है तो इन सेनारियों उसे क्या बोलेंगे जो फिर मैं कहूंगी कि अमिशा जी ने पार्लिमेंट के अंदर एक बात कही थी कश्मीर हमारी जान है और हम अपनी जान को अपने अपने से अलग नहीं कर सकते हैं और हमारे फॉरणर मिनिस्टर जो है डॉक्टर जैशंकर उन्होंने स साफ लफजों में कह दिया था कि 370 की बात अब इतिहास हो चुकी है अब तो पीयोके की बात होगी अब तो इंडिकेशन तो वहीं पर मिल गया था मुझे नहीं पता कि आपके पाकिस्तान के लोग समझ क्यों नहीं पाते हैं मतबुत भी थोड़ी सी कम है या माथा थोड़ सक कम चलता है तो यह बात तो 2022 से कंटीन्यूट पार्लेमेंट के अंदर भी की जा रही है अलग-अलग चैनलों के सामने भी किया जा रहा है पाकिस्तान के फॉरण मिंतरी जब बिलावल गुट्टू यहां पर आये हुए थे तब उनके सामने भी कह दिया गया था सेकेंड डे जब G20 की जो मिटिंग वुई थी उसके सेकेंड डे जब प्रेस कॉनफरेंस हुआ था तो आपके ही पाकिस्तान की एक एक रिपोर्टर ने पूछा था तो उन्होंने साफ लफजों में डॉक्टर जैशंकर जी ने कह दिया था कि अब तो 370 तो इतिहास हो चु तो ने कि पाकिस्तान को बहुत जोर मिर्ची लेगी है और समूखी में लेभी है अगया है आपको ने लगता है पाकिस्तान की कमजोरी का फायदा उठाया जा रहा है जब हिंदुस्तान कमजोर हालात में था तभी तो पाकिस्तान ने अजमल खसब भेजा था ना उसको तो पता था कि मौन बरत की सरकार है और आज भी पाकिस्तानी बहुत मिस करते हैं कि कॉंग्रेस की सरकार क्यूं चली थे क्योंकि तब तो अजमल खसब के लिए समुंदर का रस्ता खोल दिया गया था ना अब तो चीटी आने का रस्ता भी नहीं खोला जा रहा है तो बड़ा दर्द हो रहा है बड़ी परिशानी हो रही है हम इंतिजार करें और आपको क्या लगता है मैं आप से पूछती हूं आप तो पाकिस्तान की वोतर है आपकी पैदाईश पाकिस्तान है पाकिस्तान के जो हालात है पाकिस्तान की जो गुर्बती है पाकिस्तान में जो भीक मांगने का जो हालत हो गया है पाकिस्तान में जो आलू बेंगन चोरी कर रहे हैं जंता पाकिस्तान में अपने ही फॉर्मर प वहां के युवा यंग्स्टर्स जो है वो तो भाग जाने की कोशिश में लगे हुगा है वो तो दुबई और शांज आ जा रहे हैं आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में बहुत बढ़ी फैक्टरी बन जाएगी पाकिस्तान में एडूकेशन को बहुत इंप्रूफ किया ज अगर कोई मदद करने को आगे भी बढ़ जाएगा ना तो भी निक्योलियर वांग का धंकी आ जाएगा आप सोच ये ना कि क्यों आखर क्यों पूरी दुनिया ने पाकिस्तान को किनारा कर दिया है पूरी दुनिया क्यों नहीं चाहती है इसके साथ बैठना आप पूई तो वीजा का भी प्रपोजल दे दिया है पूरे पूरे रेशियो के साथ वो चाइना जो है वो इंडिया के नियू पार्लिमेंट को ले करके अखंड भारत को ले करके वहां की इन्योग्रेशन समारों को ले करके तारीफ का भंडार लगा दिया है तो अब पाकिस्तान की सरकार का आखा भी अब हिंदुस्तान की तारीफ कर रहा है देखिए हम तो किसी को बोले नहीं न कि आप मेरी तारीफ कीजिए देखिए पापुआ पापुआ में जा करके जो भारत के परधान मंत्री का जो पैर्च हुआ गया हमसे आशिरवाद लिया गया यह तो किसी ने बोला नह कि आपको दावस बोलना है और वह इतने इतने तो कमजोर नहीं है कि हमारे बोलने पर बोल देंगे देखिए जापन हिरोशिमा में गांधी जी की स्थापना रखी गई और जितने वहां पर हिरोशिमा और जैपैन के जितने भी अमबसेडर ते और मिनिस्टर लेवल के है जहाँ पर चार्म झी क destructive इंग जाती के लिए जहां पर शांती के लिए क्यों क्या बोलते हैं शांती का प्रतिक बोलते हैं हम Fsystem की तरीक事 एपन जैसे जगा पर गांधी जी स्थापना रखा गया तो एकिस नहीं किया यह भारत के प्रतहर मंत्री नें किया वह जाते तो मन कर सकते पर उन्हों तो मना नहीं किया, तो ये charm है, ये glamour है, और ये glamour, ये charm, ये popularity, ये इतना ज्यादा उनका उथसा, ये ऐसे नहीं आ रहा है, लोग देख रहे हैं, ये पूरी दुनिया की निगाहे टिकी हुई है, ये वाख्वे में ये आत्मी काम कर रहा है, ये अपने हि करके रखा हुआ है और इसके cabinet में जितने लोग हैं इसके छोटे से चोटे worker को उठा लीजिए और बड़े से बड़े मंत्री को उठा लीजिए सब equally काम कर रहे हैं अभी रात काई 11 बज़ रहा है आप मेरे को आपने मेरे से कहा मैंने कहा हां करते हैं टिवेट कोई दिक्कत न आराम, नेपोटिजम, बादशाहियत, ये जो मुगल की तरह पड़े रहना, सुस्ती में रहना, कुछ नहीं बोलना, काम नहीं करना, ये जो चीजें थी ना, ये कभी हुआ करती थी, ये मोदी जी की सरकार है, ये ये पॉसिबल नहीं है, यहां है कि जैसे चौकिदार पूरे पूरे अपार्टमेंट के लिए चौकिदारी करता है, उसी तरीके से हम चौकिदार है, और सब के साथ, सब के विश्वास के साथ, हम लोगों को उनकी हिपासत के लिए दिन रात जाक करके मेनद करनी है, और पूरे परिवार को, पूरे हिंदुस्तान के परिवार को, अखं अभी तारीफ करने पे मजबूर हो गया मगर पाकिस्तान अभी भी बज़द है कुछ नहीं बचा ती कुछ नहीं बचा मगर फिर भी अन्हा के हातों मजबूर है क्या कहीं में देखे ये तो जनमसिद अधिकार है मुसल्मानों का ऐगो कि गो जो है वो उनको आधिकार है कुछ है जो change हो जाते हैं कूछ जो बजद रहते हैं कि हम change नहीं हो नहीं होना है हुआ कि हिदे कि आप किसी हिंदोस्तान भी आ जाएगा तो यहां के भी एक गुट है मुसल्मानों का जो बज़े दे के हमको औरत को अपने पैर के जूती बना कर रखना है हमको औरत को सिर्फ बच्चा पैदा करने की मशीन बना कर रखना है हमको औरत को नौकरानी बना कर रखना है तो यह जो एक adamant और stubborn nature है वो पाकिस्तान का है बिल्कुल है और यह नहीं जाएगा। यह बिलकुल नहीं जाएगा। यह तक्बह। नहीं जाएगा। इनकों समझ नहीं आ sia रहा है, कि यह दलडल में फसजुके है। इनके पास कोई रास्ता नहीं है बाहर निकलने का। पर सिर्फ एक मात्र गमण ऐगो। इसके लावब और कुछ बचर यह अंदर तरीके से यह भी जानते हैं कि इनका इनकी पोजिशन जो है वो एक्तिताम पे पहुंच चुकी है खत्म पे पहुंच चुकी है यह ड्रामा खत्म हो चुका है हमारे लिए किसी भी तरीके से पाकिस्तान से कोई तुलना ही नहीं है हम आस्माने वो जमीन नाजिया जी अगर चाइना की बात करें तो चाइना हमेशा से पाक चीन दोस्ती के नारे लगाता आया है पाकिस्तान को भी बड़ा घमन था चीन की दोस्ती पे हर दूसरी जगह पे कही रोड्स के प्रोजेक्स चल रहे हैं तो कहीं सी पेक्स चैसी को पाय तकमील तक पहाँचते देखा कि बहुत अच्छे तरीके से सफल हो गई है तो उन्होंने भी रंग बदली अब क्या होगा पाकिस्तान की मैं तो शुरूवात यहां से करूंगी कि चाइना को आखा समझने वाला कभी यह नहीं जहांक कर देखा कि चाइना में औरतें बड़ी बेबाग होती हैं बड़ी इंडिपेंडेंट होती हैं औरतों का एक मरतबा होता है तो पाकिस्तान में औरतों को इतना डिप्राइफ करके इतना मजबूर करके क्यों रखा जाता है पता नहीं इतना स्यादा रुलाया क्यों जाता है तो मैं कहना चाहूंगी कि लाई बचाए पाकिस्तान को पर घमंड जो होता है वो तूटता है यह तो खुदा के रसूल ने भी जाए है कि घमंड एक ऐसी चीज है जो आपको बरबाद करके आपको कहीं का नहीं छोड़ती है तो यह जो इनको सामने में अजर मिल रहा है नतीजा मिल रहा है ये इनको इनके घमण का मिल रहा है और मैं सिर्फ पाकिस्तान के मुसल्मानों को नहीं कहूंगी मैं हर एक उस वेयत्ति को कहना चाहूंगी जिसको घमण है चाहे क्वा वो किसी को अपने मर्द होने का घमण है किसी को अपने बहुत तरक्की आफ्ता होने क का घमंड है किसी को अपने बहुत खुपसूरत होने का घमंड है किसी को अपनी बहुत पॉपुलारेटी का घमंड है किसी को अपने बहुत शरीफ होने का घमंड है को वो किसी भी अंदाज में हो घमंड नेस्त नाबुत और चकनाचूर बरबाद होता है और सामने वाले व्य